हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में desktop आइकन को auto align होने से कैसे stop करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे आपके केस में भी desktop पे इस तरह से आइकन होगा। आप देख रहे हैं अभी आप जहाँ मर्जी रख दीजिए यहाँ पे आ जाता है। आप देख रहे हैं जैसे मर्जी आप रख देते हैं तो यहाँ पे आ जाता है, कोई स्पेसिंग नहीं आता है। ऐसे यदि आपके केस में भी आता है तो इसको कैसे आप स्पेस दे सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा व्यू, इसके ऊपर आपको माउस का कर्सर लेके जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा अलाइनमेंट icon to grid, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे स्पेस आ जाएगा। अब आप यहाँ पे जो भी स्पेस देना चाहते हैं, जैसा देना चाहते हैं, आप यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे स्पेस आ रहा है। अभी किसी के ऊपर आप रखेंगे तो यहाँ पे नहीं आएगा। आप देख रहे हैं एक दूसरे के ऊपर आइकन नहीं आते, तो इस तरह से आप स्पेस दे सकते हैं। इसी तरह यदि आपको ये नहीं चाहिए तो आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे व्यू पे जाके यहाँ से अलाइनमेंट को अनटिक कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे वापस आप सेम तरीके से कर सकते हैं। तो इस तरह से आप desktop आइकन के बीच में आप स्पेसिंग रख सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.